नमस्कार एन्बी नीउस देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ पलवी राजपूत और इस बुलेटन में आप सभी का स्वागत है आए रुख करते हैं खबरों का कॉंग्रेस नेता राहुल गांधी चुनावी राजप असम में पहुंचे हैं यहां उन्होंने विधान सबाचुनाव अभियान की शुरुआत की राहुल गांधी ने शिवसागर जिले के शिवनगर बोर्डिंग फिल्ड से रैली को संबोधित किया इस दोरान उन्होंने कान खोल कर सुन ले कि CAA नहीं होगा राहुल गांधी ने 150 रुपए के नोट और कुछ सिक्के दिखाते हुए कहा कि वह इससे बताएंगे कि BJP देश में CAA इसलिए लाना चाहती है उन्होंने कहा कि असम के मजदूरों को 166 रुपए मिलते हैं और गुजरात के कारोबारियों को टी गार्डन देते हैं मोदी जी जानते हैं कि असम को तोल कर ही वह यहां से चोड़ी कर सकते हैं राहूल ने कहा हम दो हमारे दो बाकी सब मरलो असम से सब कुछ ले लो देश को सिर्फ चार लोग चला रही है सब कुछ बोले बजट में लेकिन किसानों को कुछ नहीं दिया असम में जाओ बाटो और जो है वह ले लो बस इतना ही जो आपका है वह यह चाहते हैं वह जानते हैं कि असम में आग लगा दी तो जा चाहे वहाँ ले सकते हैं आपका है वह यह चाहते हैं और जानते हैं कि अगर आपको बाट दिया अगर यहां आग लगा दी तो जो भी लेना चाहते हैं और मैं यहां इसलिए आया हूँ हम आपको बताना चाहते हैं कि असान को दुनिया की कोई ताकत नहीं तोर सकती ही और जो जो आपको जूने की कोशिश करेगा जो यहां नफरत पैलाने की कोशिश करेगा उसको आसान की जत्ता और प्रोग्रिस पार्टी मिलके सबसे खाए हम जो लोगणी की जिएस्टी की टॉर्टी पार्म जी अपरी वात्ताँ आपको तो थोड़ा समय हिंदुस्तान में जोहरा उसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ रोजगा हिंदुस्तान में छोटे बिजनस, मिडल साइज बिजनस, किसान और छोटे वियापारी तियार करते हैं, पेदा करते हैं बड़े बड़े दियोपती रोजगार नहीं पेदा है, यहां युवा जो आए है, आपका भी मालू मैं, कि असाम को अगर हम असाम के बाद करें, तो युवा के साथ में सबसे बड़ा मुद्धा रोजगार का हुद्धा है, असाम का युवा, चलिए इस मसले पर चर्चा के शुरुआत कर लेते हैं, इस समय दो महमान लाइव हमारे साथ जुड़ गए है, रतनाकर सिंग जी कॉंग्रेस से, इसके अलवा अमित्र पार्ठी जी, जो कि भारती जंदर पार्ठी से हैं, दोनों ही महमानों का स्वागत है, अमित जी पहले देश तो कंदिलता से नहीं लेता है, वो बारबार रिकिते हैं, आप अही पत्व हैं, वो देश की जंदा जानती है, लगातार ये चुनाओ में भी 2019 से मुक्वा चुनाओ हो चाहें, फिर 2014 से चुनाओ हो, ये लगातार यही बाते कहते आ रहे हैं, लेकिन इनको बारबा क्योंकि आज इस तरीके से ये बताते हैं कि आसाम की, आसाम में इनों ने दस वाम रख किया है, हम तो पहली को रहा है थे महाँ पस, आज वहाँ पर जो ट्राइब वोटर का मुदा था, उसको इनों में जो वहां के गईब आदिवासी उसके उनकी जमीनों को कब जाने का का कि आज वहां पर हमारी साहिकार आने के बास से आजिवास्कियों को जमीन पठ्टा भी आजागा है, हमारे पदान मत्रीजी अभी जाकर देखिया है, और आज जो जो आसाम के लोगों का हट था, जो योगनाय आती थी केम में, वो घुस्तरियों को दी जाती थी इसमें हमार पर C.A. के मिये आवाज उदायों C.A. कानूर आतर वहां के आसामियों का जो हट था, उनको दिलाने का काम पर ले जा रही होगा है, जो भीखा कम लोगों को गुम्रा कनने पपर्याज करते है, वह नौतन की है, और वो देख की जनता जानती है, इसमें उनकी बातों को पुष की करते हैं। और आपडिया संप्राइब टो जो गोशना ने पारत नहीं पता है। आपके साइब में फट्रेस इन परता करना चाहसे है। रनला मंतरी जी के लिए ठीजे बोगां छोड़ा थी जाए फर्रीव देट आउट डोड़ा कट्मान किया। गर्टी डेस की जंता ने देखा, इनकी बातों पर किसी को पर वरोसा नहीं है, और मैं आपको बहुत बागो से गे शाथ कहना चाहता हूं, कि बहुत बहुत भाहमत के पाद हमारी परकार तरह एक असाम में बनेगी, आप से सर्टिफिकेट कोई नहीं मांग रहा है रतनाकर जी राहूल गांधी कह रहे हैं कि मैं असम को बचाने आया हूँ कि स्टीज से बचाने आया है वहां ऐसा क्या हो रहा है कि असम डूब रहा है और उन्हें बचाने की जरूरत पल रही है मैं आपसे डिबेट शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे मित्र जो है अपना टाइम दे चुके है मैंने उनके बीच में एक बार भी इंटरप्ट नहीं किया है बड़ी शांदी पुरोक उनकी बाते को सुना है तो मैं जो कहने जा रहा हूं, जो तध्षों को पिस करना जा रहा हूं, मेरी उमीद है कि ये भी बीच में इंटरप्ट नहीं करेंगे नहीं तो डिबेट करने का कोई मतलब नहीं रहे गा, जैसा कि पिछली बार मेरा अनवाव इनके साथ रहा है बात सुनने की चंका भी होनी चाहिए अगर कोई बहुता है तो इस पर बात करेंगे ताकि आराम से बात रखी जा सके आमिद रिपाठीजी उन्गी निचा कर दीजिए और आराम से बात करते हैं यहां लड़ने नहीं आएं अमिद रिपाठीजी देखिए अभी उन्होंने बात रखना शुरू भी नहीं किया है मैं वहीं कह रही हूं मैं एक एक करके बात करेंगे मैं दोनों को बराबर समय दूंगी सर देखे जैसा कि मेरे मित्र कहा है कि अपर उपकन रेता है तो अपनी नाकामियों का ठीकरा दूसरे के उपर फोड़ने से गल्ती जो है माफ नहीं किया जा सकता है अगर आप देख लें तो राहूर कांधी जीन ने पड़ी संजीदी की साथ अपनी विपक्ष के नेता की भूमियानी भाई है और हर एक मुद्धे पे वो खुल कर बोले हैं जहां पे विपक्ष को बोलना चाहिए सबसे पहले इन्होंने अभी मुद्धा उठाया है कि जो चीन में सेना ने वहां पे फिंगर फोर तक हमारा कबजा था वो हमारी सेना जो नेगोशेशन करके वो फिंगर थी तक आ गई है चीन हमने गिव किया है टेक वारा कांग कोई नहीं किया है चाहिना ने सिर्फ टेक किया है कोई गिर में किया है तो नरेद्र मोधी जी कहीं ने कहीं भारत की भूमी जो अखंड भूमी है वो चाहिना को देने का काम किया यह उन्होंने मुद्दा उठाया है पहली चीज़ दूसरी चीज़ उन्होंने कहा है कि रोजगार का मुद्द अगर आप देखेंगी तो एक प्रतिसत भारत की जनता के पास 73% संपति है यानि कि यह सरकार पुझी पतियों का मुखटा बनके पुझी पतियों के लिए काम कर रहे हैं आप जनता के लिए कोई काम नहीं कर रहे हैं अगर आप देखेंगी तो प्रतिव्यक्ति आए भी माइनस 5% हो चुका है आज के डेट में और यह भाती जनता पाटी का यह चरित्र रहा है कि यह कहीं भी चाती है तो वहां पे शिर्फ अगर आप बताल का भी उदारन ले तो वहां पे भी में राम और दुर्गा के बीच में इन्होंने एक भासला बना दिया है तो इन में कोई फरक नहीं है लें आज चुनावी राजी नीति को लेकर जो वहां पे राम और दुर्गा के बीश में जो फासला बना रहे हैं, मुहिंदू और मुशलमान के बीश खाई बढ़ा कर जो दुरुईकरण की राजनिती कर रहे हैं, ये दुरुईकरण की राजनिती अब आपकी ज्यादा दिन तक चलने वाली नहीं है, आप ये समझ चाहिए कि देश की जनता ये समझ चुकी है, कि ये सिर्फ जुम्ले बाज कोंकी सरकार है, बड़ी-बड़ी बाते हैं, आपके विधान सभा में, विधान परिशत में, संसत के दोनों संदों में घड़िया लिया आसुन वहाते हैं सिर्फ, लेकिन अगर सच्चाई देखा जाए, आंगडों को देख तत्रों को देखा जाए, तो इनके अच्छे दिन अभी तक आए नहीं है, छे साल में डेश की GDP जो है, अभी तक सरवधिक माइनस में पहली बार, पहली बार ये इतियास में हुआ है, कि जे देश की GDP जो है, माइनस 23.9 परसंट चली गई, तो यह यह देश के लिए दुरभ है, उससे डेल गुना हुआ टैक्स पे कर रही है, मोधी सरकार आम आदनी के पॉकेट से पैसे खिचने का काम कर रही है, और तीचोरिया भर रही है, और किसके लिए, अमबानी और अडानी जैसे लोगों के लिए, इन्होंने रेलवे बेच दिया, इन्होंने एयरपोर्ट इन्होंने पोर्ट बेची दिया, इन्होंने दूर संचार बेची दिया, इन्होंने एलाइसी को बेचने का काम किया है, देश की नव रत्त कमपनियों को सिर्फ बेचने का काम किया है, यह कहते हैं कि हमने क्या किया है, सत्तर सालों में, मैं इन बज्दू को बता दूं कि हम हमने खरप दूट सिर्फ जूमला ढूंडी को जूमला की आप भूलिया मित्र पाडिची देश को जूम्ला दिया तमाब चीज आपने बेच दिया संभिया विचने की तयारी में हैं पहुच रहावल कांधि वह आपने आकास पाताम धर्टी तक तीनो जगे घोटाले गोटाले किये, आपने देश को सब्सक्राइब अजाद ही, हमारे बाटने का काम आप लोगों ने किया, आपे ये चीन की बात पर. आपने चीन का गुद्दा उठाया. आपको पता नहीं है. ये नहिरू की साइकार नहीं है. एक कर जमीन देखकर वहां लुगों को भुणा गिया है. हमारी सेना को वापस भुणा लिया गया था. आज ये बहुत बड़े ही तैसी है आज ये लोगों को अधानी और अंबानी की बात कर गए हैं आप इनसे पूछे इन्होंने दो हजार उन्निस में थे हजार चार सो करोर रुपिया अंबानी से में कर चुनाओ लड़ा की महीं नड़ा उस पर ये नहीं बोनेंगे ये केरों गुमरा करेंगे आज मैं आपको बताना चाहता हूँ ये दुगनता और राम जी पर तो गोंते से हैं हमारे हिंदुत के धरम पर तो इनकी तिपड़ी तुगनता आजाती है लेकिन एक हमारा जब जैश्री गाम नारा लड़ाता हुआ एक बच्चा इसको स्टड़े आम चाकूँ से गोज दिया जाता है वहाँ पर किसी की चुप्पी नहीं खुंगती है तब आप कहां चले ज क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं आपकी सेहत नहीं बनती भूख कम लगती है वजन नहीं बढ़ता दरसल मेन बात खाना पीना खाना नहीं है मेन बात है खाया पीना लगना और अगर खाया पीना लगेगा ही नहीं तो सेहत बनेगी कैसे इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयरविदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंतर को आपके लीवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है ताकि आप जो भी खाएं उसका पूरे का पूरा निचोड आपके शरीर को लगे आपकी भूख बड़े खाया पिया सही से लगे नया खून बने हड़ियों में जान आए वजन बड़े ताकत बड़े चेहरे पर नूर आए और आप मुटे तगडे खूब सूरत परसनेलिट के मालिक बन जाए ये दवा पूरी तरह से आईरविदिक होती है इसका शरीर पर कोई भी साइड एफेक्ट कोई भी नुकसान या दुश पर भाव नहीं होता लड़के लड़कियां दोनों इसका इस्तमाल कर सकते हैं और पहले पंदरा दिन के अंदर ही आपको इसका असर म 45 45 45 45 45 पर फॉन करके दवा मंगवा सकते हैं ब्रेके बाद एक बाफर से आप सभी का स्वाकत है राहूल गांधी असम के दोरे पर है और इसके बाद से वहां का सियासी पारा गर्म है दोनों महमान लगातार हमारे साथ जुड़े हुएं अमिर जी मेरा एक सवाल है आप से हमेशा चुनावों को धार्मिक आधार पर हम क्यों लड़ते हैं क्यों पूरा इस तरीके से हम आहौल बना देते हैं कि उसमें राम मंदिर की भी एंट्री हो जाती है हिंदू मुसल्मान भी हो जाता है मुद्दों पर क्यों नहीं जाहूं गांधि को आज मैं पूछना चाहता हूं कि केवाल भार्टी जनता पार्टी के राज्यों में जाके आपको ये विकास्ति गंगा मानी की बहुत चिसता रहती है लेकिन जहां पर आपकी साहिता रहें आज ये जाहे जै जाहें सब्स्ताहँ के पंजाब में हो इन्ह प्रवार्ट नियुक्त अपने लेता कि वो तो बेश की मंदिर में लोक्तांटिक मंदिर में संसत के अंदर आख मारने का काम करते किछ्टे गंधीर वो भी देश की जनता ने देखा अब जहां सक की बात है यह जो आज युगा बेवजगारी की बात करते इसे पूछिये ना क यह जो पर इनकी रहते हैं आज पर इनकी साहिकारे ने वहां पर कितनों को गजगार देगा आज इस तरीके थे पंजाब में इन्होंने का ता कि हमारे आने के बात आज हम लोगो का करदा माथ रहेंगे और भी बुनियादी सुभिधाय देने का काम देंगे, किसानों को कडेक्टिरिटी से जोड़ने का काम देंगे, वाइपाई की वुस्तर परस्ता करेंगे, क्या एक दिया आपको परस्ता दिखाई दीर संजा है, देखे, जिरिफ और जि मैं अब को एक और चीज बताता हूं कि कल आप में देखा किस ताहन में थे थाइकार था था इनकी साहिकार, वहाँ पर राउंगांडी जी एरपोस पर तीन घंटाइंचे पर इंटाइंगे, वो इनको बताना थेए कि वो इंटाई क्यों कर रहे थे, क्योंकि इस रहेंगे क कर आप विकास विकास आपको 2014 से यह चीज चिन लागा है, लेकिन देख की जनता तो क्यों नहीं तुन गही है, इस पर चिनता कीजिए, कितने गंबी रहें जब देख की तरना ही होती है, जब जरूरी मुद्ब उखाने होते हैं, तब गाउं गाली छुटी मनाने इतनी चन जरूरी मुद्ब उखाने होते हैं, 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 जरूरी पूछ पूछा है आप सिर्फ धार्मी के रंग ही क्यों दे रहे हैं आपको बाकी मुद्दों पे क्यों नहीं बात कर रहे हैं तो हमारे मित्र के पास कोई जबाब था नहीं अल्टिमेटली ये घुमके वही कर जाएंगे जहां पे इनको जाना है जूटे रास्त्रवात की बात बताएंगे मंदिर की बात बताएंगे देवी देवताओं की बात बताएंगे ये नहीं बताएंगे कि आखिर में क्यों ये अभिकास की बात नहीं करते आखिर क्यों ये ज दूसरी बात मैं यह इनको कहना चाहता हूं चाहिना के संदर में जो यह बता रहे था कि जो हम चुड मुड का हो हला कर रहे हैं तो मैं इनको याद दिलाना चाहता हूं कि साहँ अवलाचक प्रदेश में यही चीन साहँ चाहर फिलो मेंडर अंदर घुसके पूरा गाउ पसा ओर हमारे जो रक्षा मंतरी है घे मंतरी है उस जो इसको बदत दिया जाता है लेकिन हमारे देश के यह लोग जो नुमाइन्पै पूरा गाओं बसाने दिया आप मैं बता दूह 맡 कि यह पाकिस्तान के ऊपर जिलाते रहते हैं लेकिन चाइना से ये हमारे प्रदान मंत्री मोदी जी ड़ते हैं। 18 बार इनोंने चाइना के राष्टाजेक्स मुलाकात किया है। 18 बार राष्टाजेक्स मुलाकात करने का यही नतिजा है। कि तुम हमारे घर में भुश के आके आप पुरा गाँ बसा लो। तो यह कहीं ने कहीं कमजोर कुटिनितिक और राजिनितिक विभलता का परिडाम रहा है। चिक है, बोली अमिल जी। देखिए, बड़ी हती आती है, और तुरुभाग जैस देशका कि एक जिम्मधाय कॉंगरिस की नेता बैठे हैं यहाँ पर वो देश के पदानमंत्री को डगा हुआ बताते है। अगर जड़े हुए तो आप से तो आपने युद्व चोड का उननीस तो पासट में जब हमारा देश हारा तो हारा इसी वज़े से उस समय के नहरू कहा पर छुट्टिया मना रहे थे, क्या कर रहे थे उस समय की देश की जनता हूँ आज की वीडिया को पढ़ियो उस समय की अगर देश के पदान मंत्री जी जड़े होते ना तो दो-दो सर्जिकल श्ट्राइट ताकिस्तान में नहीं हुए होती तो आप जिस सेंट कोई बात कर रहे हैं उस सेंट को उखाड को तेखने का काम हमारी सेना है देखिए आप वो लोग हैं जो सेना से सबूत मानने का काम किया ता अज हमारे रक्षा मंति ने भी जाते हैं सेना के बीच में होली दिवाली बनाते हैं अपने जस तरीके से पाकिस्तान से सम्झावता किया है आपने जिस तरी आपकी नीतियों की वज़े से चीन से समझवता हुआ, उसका भुगता नाज भी भारत, भुगत रात, लेकिन ये नरेन मोदी जी की सरकार है, मजबूस सरकार है, एक तो 25 करोड की जनता का भरोसा नरेन मोदी जी में है, किसी की हैसियत नहीं है, कि वो हमारे दुस्मनों की छाती पर चड़कर उनकी चीजों को उनकी दिकाज़ करते हैं, पियोके भी हमारा हिस्ता है, ओ बहुत जंदी आप देख़े का जिस तरी से वह आप बादे उठ रही हैं, वो भी हम हासिन करने का काम करेंगे, आप तो वो लोग हैं जिनों ने आद बंगाम को आपको पता हैं भारत लेकिन इंडिया नहीं है रेपी नहीं है भारत्जारयऽ का देष है। यह चबी बनाने का काम गाम करते हैं, यह गंधिर देता है। अइसे अरिक्षक नहीं देता है। यह अरिक्त को जाता है, इनको बेष की जनता है इनको जानते हैं y grapevah भरौसानापय करते है। इनके में रहनियों में भीड़ी इसले नहीं आती है, क्योंकि राहुं गांधी को सुनने में इनके नेता ही परिसान है, राहुं गांधी के बयान को कई बार इनके नेता ही बचाने में इतने परिसान हो जाते हैं, कि राहुं गांधी जी क्या बयान दे देते हैं, कि राहुं राउं गांधी जी ने हमेशा किसी अस्मिता ख़भी को बिगाडने का काम किया, एक बार नहीं, हजारों बार इनके नेता गए, राज़ूद छीन के राज़ूद और पाकिस्तान के राज़ूदों से मिलगा, कि हमें आपकी मदद चाहिए नरेन मोदी जी के उसता से उखाड सेखने के लिए, ये बताईए ना, क्या ये ये देश की अस्मिता के साथ खिलवार नहीं है, तो क्या राज़ूद ये जानकारी आपको किस ने दिया, मित्र पाठी जी, क्यों, आपको पता नहीं है, मैं बता हूँ, बड़ी संकर आया कॉन थे, किसके पास गए थे, मड़ी बड़ी जिकी स्टाइका को खड़ भेकना, चैनल कराओ, चैनल परोल बताओ, ठीक है, रत्ना करजे, इसका जवाब मैं आप से ही लूँगी सीधे तोर पर, एक शोड़े से ब्रेक के लिए पहले या रुख लेते हैं, फॉरन हाजिर होंगे पतले कमजोर हैं, आपकी सेहत नहीं बनती, भूख कम लगती है, वजन नहीं बढ़ता, दरसल मेन बात खाना पीना खाना नहीं है मेन बात है, खाया पिया लगना, और अगर खाया पिया लगेगा ही नहीं, तो सेहत बनेगी कैसे इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयरविदा ने एक ऐसी दवा बनाई है, जो कि आपके पाचन तंतर को, आपके लिवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है ताकि आप जो भी खाएं, उसका पूरे का पूरा निचोड आपके शरीर को लगे, आपकी भूख बड़े, खाया पिया सही से लगे, नया खून बने, हड्डियों में जान आए, वजन बड़े, ताकत बड़े, चेहरे पर नूर आए, और आप मुटे तगडे, खूब सूर परसनेलिटी के मालिक बन जाए, ये दवा पूरी तरह से आईरवेदिक होती है, इसका शरीर पर कोई भी साइड इफेक्ट, कोई भी नुकसान, या दुश पर भाव नहीं होता, लड़के, लड़कियां, दोनों इसका इस्तमाल कर सकते हैं, और पहले पंदरा दिन के अंद दॉबल वन, फोर फाइफ, फोर फाइफ, फोर फाइफ, फोर फाइफ पर फोन करके दवा मंगवा सकते हैं, ब्रेके बाद एक बाद फिर से अब सभी का स्वागत है, बिना वक्त जाया किये, सीधा महमानों का रूख कर लेते हैं, रतना कर्च मैं जानकारी चाहूंगी, अब ये साजिश रची गई, कि मुदी सरकार को खाड फेक है, बिलकुल अमेत्र पार्थी जी कुछ दिखा रहे हैं, अपने मुबाइल पोन में, सर इतना क्लियर तो नहीं समझ में आ रहा है, आप खुदी बता दीचिए, इसका अमरोजाला का वो है, आप उसके पढ़िये, आप मिकार्श अंकाराईया रिह भी पाक में ऑनार्थी पर चर्चा की थी, आप ने जाकर पाकिस्तान में जाकर भी आनार्थी की चर्चा की, और मोधी और मोदी और किस्ता को कैसे उखाड देगना चाहते हैं आपके हिसाब से की पाकिस्तान की मदद यहां कॉंग्रेस की तरफ से ली जा रही थी तो सिदे सिदे देश द्रोह का केस हो रहा था आपने केस क्यूं नहीं किया रजिस्टर करते केस कारवाई की जानी चाहिए थी सर देखिए एक जान मिजे राहूं गांदी जिस समय देश की चीन सर्डिक मत बेचलना लेकिन कई आपने देखा हो करोना से पहले क्या चीन के राज़ू से राहूं गांधी नहीं गते को मिदा प्र्दान मंत्री भी मिले थे सर आप अब हुख सियो जुला जुला का याद अगा अगर आमान वी जी पर तो यारोग ना कश्य जीन प्रूं गांदि आचरी जीन की नजर म तो यह कोई मंतरी हैं नहीं कोई कुछ तो अभी तक बोली नहीं पाएं बोली रतनाकर जी अनरगल और तक्षेइन आरोब लगाने की आदत बात के जनता पागी की है वाच्टब इन्वर्सिटी से ज्यान लेके आते हैं और RSS की किदाबों में जो इतिहास पढ़े रहते हैं जो RSS में पढ़ाया रहता है वही बाते करते रहते हैं यह भूल गया है साधिक गांधी परिवार को और नेश्रमोधी जी को ऐसा बड़ा कद बता रहे हैं इतिहास में इस तरह का पूरूद नहीं हुआ अरे आप गांधी परिवार की क्या बात कर रहे हैं आप गांधी परिवार के बारे में आप आरोप लगा रहे हैं आप अपने गिरेबान के अंदर जाक के जड़ा देखिए आप ही के पजान मंतिर जी नंडरे मोधी जी आप काम देख चुक हैं आप जो दिखाना चाहरे हैं वो आमने देख लिया है लेकिन किसी लेक पर कैसे आप बिश्वास करने बात ये है इसी उद्र आप पर दो पर दो चुकत हैं और यह प्रदान मंत्रियां जो राश्य जग्ष जाके धूला जूलते हैं लेकिन चीन के सामने मतमस्तक हो जाते हैं अगर इस दर्दे पर यह चल रहा है जो कि यह पूरा आधानी और अमभानी को सुपूच करना चाहते हैं तुम्हें कुछ आता नहीं है, क्योंकि जब तुम्हारी सहिकार प्रीदी पंजाब में, तो जो पहनी कैमिने बीटी मुईची उससे पहने है, अडानी के साथ ही, अमरिंदर सिंभाइट के बैठा किये जन्ना वीडियो को मैं देवेता हूँ भी आपको, देखे आपको देख आपको जवाब दिन जाएगा, ठीक है, अभी वो टाइम तो बहुत दूर है, सर, पंजाब में इस्थिती तो जान रहे है, अमित्र पार्थी जी आप कैसी हो गई है, कहां पहुच गए है, उमीदवार नहीं मिले है आपको नगर कॉनसल चुनाव के लिए है, वो भी जूट फेलाया गया होगा, कॉंग्रेस की तरफ से, तानरी जी, उसके लगता है, कि मेरी ज़्यादा बासे पालने पुरटा को कम ठीकी लगती है, आपको ज्यादा तीकी लगती है, लेकिन कोई बाद नहीं मैं उससे भी जवाब दे देता हूं, देखिए, हमने पहने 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 ही काहा कि हागी ही तर नीटि है, हमारे लिए राह देखिए बाद मैं, राश लीटेव पहने और राश कंदा रहेगा, वाराश कंदा बद नहीं करेंगे, देखिए, कॉर्या पंड़ देखिए, अगर आप इसी मंशा के साथ आगे बढ़ेंगे तो जरूर आप कोई सफलता हसल होगी रतना कर जी मेरा एक सवाल है जब कोई बड़ा इवेंट होता है मान लीजे कुछ राज्यों में चुनाव है या फिर जब कृषी आंदोलन शुरू होने लगा था किसान आंदोलन उस समय इतने ज्यादा एक्टिव राहूल गांदी दिखाई दिया और अचानक गायब हो गई है निरंतर्ता की कमी क्यों विश्वास कैसे जगा पाएंगे आप बीच बीच में तो गायब हो जाते हैं आपके नेता जी और ये बात मेरे साथ साथ एंसे पी प्रमुक शरत पावार हो गया चुक है कि अध्याल टाकी कमी है कि मेरे सवाल भूच रहा है जी सर मेरा आपसे ये सवाल है राहुल गांदी के बारे मिंत्रिपाठी जिनेंगे जवाब आपको देना पड़ेगा क्यों मैं निरंतर्ता की कमी इतनी क्यों नज़र आ रही है करना पड़ रहा है मुझे मैं अपने मित्र को बात कर रहा हूँगी यह देश की नीचियों से सम्झावता नहीं करेंगे ऐसी बात कर रहे हैं तो भाई साथ जरा पता देंगे कि जो अभी फिंगर 4 तक हमारा कपजा था वो फिंगर 3 तक कपजा क्यों हो गया प्रिश की नीचियों से समझावता करना चाहरे हैं मैं आगे जवाब देता हूँ देखिए यह किसान अपना काम कर रहा है था अपना काम कर रहा था अपना कर रहा था आथा ले जा रहा था मंडीयों भी बिच रहा था उसका है फोफिड लेके अपने घर बार को चला रहा था लेकिन मोधी जी बिना कैबिनेज में परताव लाए बिना संसद में डिस्कसन किये मिना और सांठर तो फरकार्श नमंडर्श वह 85 कानून यह की सानून कःक्ता करे ईक्र कृष्टां वह वन लेटी को डिया ज़ियोग। कर गए क्यूंद के चले गए क्यूंद किया सर शिफ से ना क्यूंद ना विरोश जटाते ना उस तरुरी क्यूं था आप लोगों के लिए जब बात रखनी होती है उस समय आप वक आउट कर जाते हैं और उसके बात बहस करते हैं अगर विपक्षी आवाज नहीं शुरी जाएगी तो हम देश की जनता को बाईकॉट करके बताएंगे कि यह तानाशा ही सरकार हो गई है यह आप भी बहुत अच्छे से समझते हैं रतनाकर जी आप मुझसे ज्यादा अनुभवी हैं वॉक आउट का मतलब आप भी भली भाती समझते हैं सर किस तरीके से परोख्ष और अपरोख्ष रूप से किसे फायदा पहुचाया जा रहा था देखे देखे मैं बता रहा हूँ आपको क्रिसी कानून पास कराया गया इसमें जो वहां पे सांसत बिपस्च बैसे हुए थे उनके उपर हो हला कारोख लगाकर उनको बरखास भी कराया किया गया वो बाद में हुआ था रतनाकर जी पूरी सदन की कारिवाह देखी है हमने अच्छे से वो बाद में हुआ था उससे पहले वॉक आउट कर गए थे आम आदमी पार्टी शिफ सेना तमाम पार्टियों ने वॉक आउट कर दिया शिफ सेना तो आपके साथ महराश्च में सरका बनाकर बैठी हुई है बात करनी थी आपको क्यूं वॉक आउट किया ऐसांसत वहां से दिफ्टक करने चाहिए तब आप बात नहीं करते हैं उसके बाद आसजा छले जाईए जाईए राजिस्थान चले पंजाब चले जाईए जाईए इस क्या फाइदा है विपक्ष की भ जी आप पहले यह जवाब दीजिए आपके आवास कौन दबा रहा है रत्नागर जी तो था बजट सत्र में बात हुई है फिर कांग्रेस के सांसर चले गए वाकाउट कर दिया बजट सत्र में जब पूछा जा रहा था कि इनमें क्या काला है बताईए मैं इनकृशी कानूनों के पक्षमे नहीं हूँ लेकिन मैं यह जानना चाहती हुँ फिर वाकाउट क्यों किया अब तो आपको किसी ने निश्कासित नहीं किया था आप वाकाउट क्यों करके गए जब आपसे पूछा जा रहा था कृशी मंतरी बार बार पूछ रहे थे कि बताईए नमें काला क्य क्या आप यह काफी है कि सरकार के नियात अच्छी नहीं है आप कैसे कहेंगे कि सरकार के नियात अच्छी आप मुझे एक ऐसा पॉइंट बता दीजिए जहां विपक्ष ने यह काओ कि सरकार ने यह काम अच्छा किया आप समझीए यह बात को अगर लोग संत्र में अगर हमारी बात नहीं सूनी जाएगी तो हम हमारे पास यही एक हतियार है जिससे कि हम जन्दा को यह बता सकते हैं कि देखिए विपक्ष नहीं चाहती भार्ती जन्दा पार्टी देश में कि देखिए एक सिस्टम होता है तो सदस्यों की संख्या काम हो जाती है तो हमारे पास तो राजसभा में वैसे भी अभी बाहमत नहीं है अगर यह चाहते तो वहां लुग जाता इन्हों ने क्यों वहां से वाक आउट किया संख्या काम कर दी जानकर और फिर वो बिंद पास क्योंकि यह खुद भी चाहते थे कि वह बिंद पास हो जाए लेकिन आप यह जहां तक किसानों की बात कर रहें अभी तक इन्होंने कहा कि किसान नेताओं से राय ने ले गई गई लेकिन आज जो किसानों के नाम पर सबसे बड़े नेता के रूपे वहां बैठें गाए कुछ रहा हूं देखिया मैं कहना चाहता हूं आज समस्क्या क्या है आज समस्क्या यह है कि देशित में अगर हम तुदार अप्तार अनर्टी तीन तनार रामंजिक देशे बड़े मुद्धों को काम करने का निसारण करने का काम करते हैं तो वो कॉंग्रेश को चुबती है क्योंकि कॉंग्रेश हमेशा इन मुद्धों को उंजाक कारी रखना चाहती थी इससे देश के विकास में यह सब गोड़ा बने रहे हैं लेकिन नरेन मोदी जी की सपरकार मैंने आपसे पहले भी कहा कि हम गोर्ड बैंकि गानीती करते होते तो इतने बड़े-बड़े मुद करते हैं आज हमें 25 कोड़ जनता का मारे इस भरोसा है अज यह वो कहते थे नोड़बंदी से देश को नुक्तान हो गया जिस्टी से नुक्तान हो गया तो आप मुझे बताई जोड़बंदी के बासे दो तुनों तीन चुनों दस यूचना हो चुके हैं आप बताई ना कि करती है तो तो यह कहते हैं कि आप उस सेने भार्तिश जनता पार्टी को चोड़िये आप यही कि एग शिस कानून में कामा क्या है आप नहीं बतापाएं कि तुकि अग्स कानून जो बना उससे मतमद में है क्वाल चुव चुन इस पीस से दिक्काद है कि वो भार्टी जनता पार्टी में के आई है इसमें आपको दिगोद करना है 2010 में किसी मंती सगत पवाग जी थे उन्होंने क्या बयान दिया था कि उन्हों ते जिन लागू कर जेके ले राजय सरकारों को कहा था कि अगर आप इस विम को गारू नहीं करते हैं तो राज्यों को जो विश्चे सरयोग जाता कि इन की तरफ पे वह नहीं देंगे 2013 में जब गांदी जी ने बैठक की थी और अपने मुख्यमंतियों के साथ तो उस बैठक में क्या का था उसमें का था कि एक एंची कि मंजियों की वह स्वा को ख़तम करेंगे उनको फ्री करेंगे अपनी किसान कहीं भी प्रसंग बेचे जाके यह बात उन्ते मुक्मंतियों की बैठाग में उन्होंने कहा था कि नहीं कहा था कि यह पिन बहुत जरूरी है अगर यह बिल आजा है जो क्यूंकि जब किसान है अपना जब उत पास बेचने जाते हैं तो भिचाओंगे सारा पैसा खा जाते हैं कुछ पैसा ही किसान तक पोच जाता है इसलिए यह किसानों के हित्मे कानून है अज जब नरेन मोदी जी जी एक किसान पिन लागू कर दिया तो यह खराब हो गया और आज किस्गा के सिकैल से पूछिए ना कि जब इन लागू वा उस तवर से वह तानी सीटे किसान हित्मे बता रहे हैं आज वह क्यों द पर चुनाओती है इसमेरे उस तिजी जब लगे आज किसान अपने खेत में इसके पाज इतना समय नहीं है कि वो जाकर इस तरीके के अंडोलन में हिस्टा बने साजिस का हिस्टा बने इस जान का हिस्ता बने चिसानों के हित्मे यह उठाए हुए हुँए हमने नई विवस् पर चुनाओती जो है उस चुनाओती से नेपटने का भी काम आप ही का है और यह किसानों के हित्मे है या नहीं है वो भी आने वाले समय में पता लगी जाएगा सर फिलाल आप दोनों मैं मानों को यही मैं रोक रही हो शुक्री आदा करना चाहूंगे आपका आप दोनों हमारे साथ जुड़े तमाम चर्चा के लिए तो राहूल गांदी असम के दोरे पर पहुंच रहे हैं वहां जाकर उन्होंने एक बार फिर से रोजगार का मुद्दा उठाया क्रिशी कानून का मुद्दाठ उठाया साथ उन्होंने फिर से अपना बयाउं दोराते हुए कहा है कि अभी भी देश तो सिर्फ चार लोग ही चला रहे हैं और तमाम जो आरोप है उन्होंने भारती जंता पार्टी पर लगा यसी के साथ इस बुलेटन में इतना ह खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ नमस्कार